तो यार दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। आप सभी सब्सक्राइबर का बहुत बहुत धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, लाइक करने के लिए, शेयर करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाल कलर का बटन आपको दिख रहा होगा उसको क्लिक कीजिए और साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ। राइट, ये एक PENNY STOCK है जो भी दस रुपये या बारह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। करंट मार्केट प्राइस का बारह रुपये है, तो PENNY STOCK आप बोल सकते हो उसको। तो मेरे हिसाब से ये PENNY STOCK आपको next वन और 2 month में एक अच्छी return दे सकता है। सिर्फ मात्र एक और दो महीने के लिए ये स्टॉक होगा, ठीक है। नेक्स्ट एक या दो महीने के लिए आपको अच्छी return दे के जा सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करो, ये डेफिनेटली पोर्टफोलियो में ऐड करने लायक शेयर नहीं है। ये शेयर क्यों नहीं पोर्टफोलियो में हमें ऐड करना चाहिए, इसके लिए आपको वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा। इसके टेक्निकल और फंडामेंटल मैं आपके साथ शेयर करूँगा, जिससे आपको समझ आएगा कि स्टॉक आपको अपने पोर्टफोलियो में नहीं ऐड करना चाहिए। तो यार दोस्तों, ये जो स्टॉक है ये zee group का शेयर है, zeelearn. तो आपको जैसे पता है इसका जो बैकग्राउंड है एजुकेशनल से रिलेटेड है, एजुकेशन से रिलेटेड ये सर्विसेज प्रोवाइड करवाता है। और मेरे हिसाब से इसके जो फंडामेंटल है वो काफ़ी वीक है, तो आपको उसको बाय तो करके फ्यूचर में तो नहीं करके चलना चाहिए। अगर आप प्लानिंग कर रहे हो कि मैं इस स्टॉक को अभी बारह रुपये के आसपास, दस रुपये के आसपास बाय कर लेता हूँ, ये रुपये ये अस्सी रुपये नब्बे रुपये हो जाएगा, तो भाई भूल जाओ, क्योंकि ये स्टॉक उस कैटेगरी का शेयर नहीं है। क्योंकि इसमें जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है इसका, जो उसके प्रमोटर्स हैं इस स्टॉक को बेच रहे हैं, उन्होंने ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट की होल्डिंग अपनी लास्ट एक साल के अंदर बेच दी है, ठीक है। और इसमें से डी I Is और एफ I Is भी निकल रहे हैं और जनरल पब्लिक इसमें मर रही है। मैं आपको अभी अभी दिखलाऊंगा क्या है, क्या है वो सब, तो वीडियो को अंत तक आप देख सकते हो। अगर कुछ भी पसंद आ रहा है डेफिनेटली वीडियो लाइक करके जाना, शेयर करके जाना, कमेंट करके जाना। अगर आपका कुछ क्वेश्चन है, आपके कुछ स्टॉक है जिसमें आप फंसे हुए हो, तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं रिप्लाई कर दूंगा। या अगर मुझे स्टॉक अच्छा लगता है तो डेफिनेटली मैं वीडियो के माध्यम से आपको अपडेट कर दूंगा। तो मैं लेके चलता हूँ आगे, इसका थोड़ा सा इसका ओवरव्यू देता हूँ, कंपनी करती क्या है, मार्केट कैप क्या है, ठीक है। तो देख लेते हैं एक बार थोड़ा सा। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा मार्केट चार सौ आठ करोड़ का मार्केट का है, मार्केट का काफ़ी अच्छा है। करंट प्राइस बारह पचास के आसपास ट्रेड कर रहा है, इक्कीस सौ दस के आसपास का लो है, मतलब इक्कीस का हाई है और दस रुपये के आसपास का लो है। तो मैं यही कह रहा हूँ कि ये यहाँ पर एक बैट लगती है टेक्निकल बेसिस में, टेक्निकल चार्ट के बेसिस में। ये जो बैट मैं आपको बोल रहा हूँ नेक्स्ट एक या दो मिनट में अच्छी return देके जा सकता है, वो टेक्निकल चार्ट के बेसिस में है। तो दस रुपये के आसपास का लो है, फिफ्टी टू वीक लो, तो लो के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर एक बाय बनता है तेरह रुपये पाँच पैसे के आसपास, क्योंकि मैं अभी चार्ट में दिखलाऊंगा उसको कि तेरह रुपये पाँच पैसे में ही क्यों बाय करना है, ठीक है। स्टॉप लॉस क्या लगाना है वो भी मैं आपको चार्ट में समझाऊंगा, तो वीडियो को अंत तक देखना, मजा आने वाला है। तो ओवरऑल यहाँ तक तो ठीक चल रहा है, लेकिन नीचे अगर आपको लेके चलता हूँ मैं इसके प्रॉफिट में, तो यार देखो मैं आपको ईयरली प्रॉफिट दिखा दूंगा डायरेक्ट, ठीक है, क्योंकि वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं खींचना चाहता हूँ मैं।
तो यार देखो मैंने ईयरली प्रॉफिट खोल रखे हैं, इसके आप देख सकते हो क्लियर आपको दिख रहा होगा ये मार्च 2012 से लेके ये 2020 तक के इसके ईयरली प्रॉफिट है। अब आपको सीधा मैं नेट प्रॉफिट में लेके जाता हूँ, ऑपरेटिंग प्रॉफिट को छोड़ो आप नेट प्रॉफिट में देखना आप, ठीक है। तो यार देखो मैं आपको नेट प्रॉफिट दिखा देता हूँ उसका। देख सकते हो कि 2000 यहाँ तक तो कहानी सही चल रही थी 2018 तक, 2018 तक इसको अच्छे अच्छे प्रॉफिट हो रहे, 2018 तक ये स्टॉक अच्छा था, लेकिन 2019 में इसने 115 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट किया, ठीक है। लेकिन 2020 का अगर आप देखोगे लास्ट ईयर का, मतलब जो मार्च से पहले तक का था, इसने ऑलमोस्ट छप्पन करोड़ के आसपास का प्रॉफिट किया। मतलब जो प्रॉफिट आप बोल सकते हो कि 115 करोड़ का प्रॉफिट हो रहा था, मात्र छप्पन करोड़ का प्रॉफिट किया। मतलब प्रॉफिट में ऑलमोस्ट 50% की डिक्रीमेंट आ गई। डिक्रीमेंट मतलब आप ये बोल सकते हो कि लास्ट के कंपैरिजन में इसकी ग्रोथ माइनस में रही, ठीक है। तो इसी वजह से प्रमोटर्स ने भी इसको अपना बेचा है अपने शेयर होल्डिंग पैटर्न से, मतलब शेयर होल्डिंग में उन्होंने प्रमोटर्स ने इसको बेचा है। अगर 2019 से शेयर होल्डिंग पैटर्न चेक करोगे इसका और 2020 में चेक करोगे, आप भी बोलोगे यार इसने तो बहुत तगड़ा माल बेचा है प्रमोटर्स ने, और ख़रीदा किसने, जनरल पब्लिक, पब्लिक ने खरीदा है। मैं आपको अभी दिखाता हूँ उसका पैटर्न। तो अब सीधा पैटर्न में लेकर चलता हूँ। अब आपको दिख रहा होगा, देख सकते हो कि दिसंबर 2019 तक तो बहुत अच्छा था, सत्तावन परसेंट के बाद होल्डिंग थी, लेकिन देखो सितंबर क्वार्टर आते आते ये होल्डिंग मात्र रह गई सैंतीस परसेंट। देखो लगातार डिक्रीमेंट आ रहा है, पहले सत्तावन परसेंट करी, फिर इक्यावन परसेंट करी, अब सैंतीस परसेंट कर दी। मतलब ऑलमोस्ट अपनी होल्डिंग का उन्होंने फोर्टी परसेंट हिस्सा बेच दिया। और ये बेचा किसको, देख सकते हो पब्लिक को। पब्लिक की पहले अठारह परसेंट की होल्डिंग थी, अब ये उन्नीस से लेके इकतालीस हो गई। तो ये स्टॉक अगर आपके पोर्टफोलियो में है भाई, ठीक है, और आपने अगर हाल फिलहाल में दस रुपये आठ रुपये का आसपास बाई किया है, तो भाई अगर ये दस रुपये का अपना लो तोड़ता है, ठीक है, दस रुपये का अपना लो तोड़ता है तो निकल जाना। इसमें उम्मीद मत रखना कि ये स्टॉक आपको सौ रुपये का हो जाएगा या दो सौ रुपये का हो जाएगा, भूल के भी उम्मीद मत रखना। अगर आपने हाल फिलहाल में ग्यारह रुपये और दस रुपये के आसपास एंट्री करी है तो भाई आप इसमें प्रॉफिट बुक कर लेना पंद्रह रुपये के आसपास। मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक चौदह रुपये नब्बे पैसे तक जा सकता है। ये चार्ट में दिखलाऊंगा आपको कि ये कैसे जा सकता है, ठीक है। उसी वजह से मैं आपको कह रहा हूँ कि नेक्स्ट एक या दो महीने में ये स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है, ये आपको अच्छी रिटर्न देके जा सकता है, ऑलमोस्ट तीस से चालीस परसेंट की रिटर्न दे सकता है, ठीक है। लेकिन मेरा स्टॉप लॉस भी ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस परसेंट का होगा इसमें, ठीक है। तो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से ये अच्छी बैट हो सकती है नेक्स्ट टू मंथ के लिए, ठीक है। बाकी भाई अपने आप रिसर्च खुद कर लेना जो आपको अच्छा लगता है, ठीक है। आप अपने रिसर्च इसमें ऐड कर सकते हो, नीचे कमेंट कर सकते हो कि आपका क्या व्यू है इसमें। मेरा व्यू इसमें कहता है कि भाई फंडामेंटली ये स्टॉक बहुत वीक है, ये प्रॉफिट के हिसाब से बहुत घटिया स्टॉक है, भूल के भी स्टॉक में पैसा मत लगाना लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है। स्टॉक बेकार है, अगर आपने हाल फिलहाल में बाई किया है एग्जिट मार लो जितना मार सकते हो जल्दी, ठीक है। पंद्रह रुपये एक बार बाउंस करेगा स्टॉक, पंद्रह रुपये में प्रॉफिट बुक कर लेना। अब मैं आपको चार्ट में लेके चलता हूँ, चार्ट में आपको समझाऊंगा कि कहाँ पर हमें एंट्री करनी है, कहाँ पे हमें स्टॉप लॉस लगाना है और हमारा टारगेट बुकिंग क्या होना चाहिए। तो मैं आपको चार्ट में लेके चलता हूँ सीधा इसके, तो चार्ट देख लो एक बार आप। थोड़ा भी वीडियो समझ आया पसंद आया तो डेफिनेटली वीडियो में लाइक करना होता है, शेयर करना होता है, कमेंट करना होता है, तो ये सब चीज़ें करो तो आपके लिए multibagger stocks में लाता रहूँगा। तो यार दोस्तों मैंने डायरेक्ट आपका चार्ट खोल दिया गूगल में, मैं आपको समझा देता हूँ मैं इसमें आपको क्या समझाना चाहता हूँ। और एक छोटा सा एक पहलू ऐड करना चाहूँगा, लास्ट कुछ दिनों से मतलब आप बोल सकते हो जो डिलीवरी परसेंटेज है और डिलीवरी क्वांटिटी है वो इंक्रीज़ हो रही है, ठीक है। तो एक वो एक टेक्निकल वे है कि आप इसको बाय करके चल सकते हो नेक्स्ट एक या दो महीने के लिए, सिर्फ एक या दो महीने के लिए आप इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट वन और 2 मंथ के लिए अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। दूसरा जो रीजन है बाय देने का इसको, क्योंकि इसकी डिलीवरी क्वांटिटी और डिलीवरी परसेंटेज इंक्रीज़ हो रहा है बहुत ज़्यादा, उसके वजह से आप इसको होल्ड करके चल सकते हो नेक्स्ट एक या दो महीने के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड इसको भूल के ही मत करना, भूल के ही मत करना, ठीक है। अभी दोबारा से आपको फंसाया जाएगा। तो ये अभी मूव आ रही है ना, अभी जो मूव आ रही है दस रुपये से लेके ये मूव पंद्रह रुपये तक जा सकती है मेरे हिसाब से, ठीक है। दस रुपये का लो लगाया, पंद्रह रुपये तक डेफिनेटली जाएगी। और यही पंद्रह रुपये के मूव पे आसपास दोबारा ये अपने प्रमोटर्स, जो इनके प्रमोटर्स है, ये दोबारा एग्जिट करेंगे। तो भाई ये एक मूव आई है दोबारा फंसाने के लिए रिटेल को। तो मेरे हिसाब से आप इसमें पंद्रह रुपये, चौदह रुपये नब्बे पैसे के आसपास प्रॉफिट बुकिंग कर लेना, अगर आपने मेरे प्राइस में अगर बाई किया है तो। देखो मैं आपको चार्ट दिखाता हूँ उसको कहाँ आपको करना क्या करना है। तो यार मैं अगर पहले फाइव डे का चार्ट खोलता हूँ उसका, तो फाइव डे के चार्ट में देख सकते हो बहुत अच्छी मूव आई है, ठीक है। एक अच्छी खासी मूव आपको देखने को मिल रही है। ये प्राइस रॉकेट हो रहा है लगातार, ठीक है। मैं भी मानता हूँ रॉकेट हो रहा है, लेकिन यहाँ पर इसका देख सकते हो करंटली ये तेरह रुपये के आसपास एक रजिस्टेंस बना रहा है, इसने बेस बना लिया है बहुत तकड़ा। तो मैं बोलूँगा कि जब ये स्टॉक अपना तेरह रुपये क्रॉस करेगा कल या आज ही अगर क्रॉस करता है तो आप तेरह रुपये पाँच पैसे के आसपास बिट डाल के छोड़ सकते हो, ठीक है। तेरह रुपये पाँच पैसे के आसपास बिट डाल के छोड़ सकते हो, तेरह रुपये पाँच पैसे और दस पैसे के आसपास बिट डाल के छोड़ सकते हो, आप उसको बाय करके चल सकते हो। जो टारगेट रहना चाहिए चौदह रुपये नब्बे पैसे का टारगेट हमारा रहना चाहिए। स्टॉप लॉस आप लगाओगे इसमें, आप लगा सकते हो दस रुपये से लेके ग्यारह रुपये का स्टॉप लॉस लगा सकते हो उसमें, ठीक है। अगर आप थोड़ा एग्रेसिव खेलते हो तो आप भाई जो उसका लो है फिफ्टी टू वीक लो, जो लास्ट दो मंथ का लो है, आप वो लगा सकते हो, जो निकल के आता है आपका साढ़े दस रुपये के आसपास, ठीक है। तो साढ़े दस रुपये के आसपास का हमारा इसका स्टॉप लॉस रहना चाहिए और बारह नब्बे और तेरह रुपये के आसपास को आप बाय करके चल सकते हो। और जो टारगेट अब मैं दिखाता हूँ चार्ट में कैसे मैंने निकाले हैं, सिक्स मंथ का चार्ट आपके लिए खोल देता हूँ, इसमें आपको आसानी हो जाएगी। अगर ये चौदह नब्बे पैसे के ऊपर सस्टेन कर जाता है, मतलब पंद्रह रुपये के आसपास ही देख सकते हैं रजिस्टेंस एरिया है इसका, ठीक है। अगर ये इसके आसपास इसके आसपास सस्टेन कर जाता है पंद्रह रुपये के आसपास, चौदह रुपये के आसपास, इसके ऊपर अगर क्लोज कर देता है तो मैं बोल सकता हूँ कि आपको बीस रुपये के लेवल भी दिखा देगा, लेकिन इसको पहले क्लोज करना पड़ेगा चौदह रुपये के ऊपर, ठीक है। चौदह रुपये के ऊपर अगर ये क्लोज कर पाता है तब यह बीस रुपये के लेवल भी दिखा सकता है, ठीक है। अगर ये चौदह रुपये के ऊपर क्लोज कर देता है तब आपको ये बीस रुपये के लेवल भी दिखा सकता है। लेकिन हमारी स्ट्रेटजी रहेगी ये कि हम पहले चौदह नब्बे के आसपास प्रॉफिट बुक करेंगे थोड़ा इसमें, फिर देखेंगे कि प्राइस एक्शन क्या हो रहा है। अगर वहाँ प्राइस एक्शन में अच्छा खासा कैंडल बनता है तो हम क्या करेंगे, अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करेंगे, जो हमारा चौदह रुपये नब्बे पैसे का जो हाई लगेगा जिस दिन जब भी लगेगा, ठीक है, चौदह रुपये नब्बे पैसे का हाई जब भी लगेगा उसके उसी डे के एक दिन पहले के कैंडल का हम स्टॉप लॉस लगा लेंगे, मतलब स्टॉप लॉस ट्रेल कर लेंगे या कॉस्ट टू कॉस्ट लगा लेंगे, ये हमारी स्ट्रेटजी रहेगी, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसमें प्लान करेंगे अपना ट्रेड, ठीक है। और ये स्टॉक मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए बहुत घटिया शेयर है, भूल के इस मैच मत करना। ये स्टॉक PENNY STOCK अच्छा है फॉर द next month के लिए, सिर्फ मात्र एक या दो महीने के लिए अच्छा है, आपको 30 से 40% के रिटर्न, 40% के रिटर्न आराम से दे सकता है। स्टॉप लॉस भी आपका 15% का होना चाहिए, ठीक है। तो भाई अपना रिस्क रिवॉर्ड ध्यान रखते हुए जो भी आपको क्वांटिटी बाय करनी है, आपकी मनी मैनेजमेंट को ध्यान रखते हुए उसमें पैसा लगा सकते हो। ये मेरा पर्सनल मानना है, बाकी आप अपनी खुद की रिसर्च में कर सकते हो। आपका कोई सुझाव है, आपका कुछ मानना है इसके ऊपर, स्टॉक के ऊपर, तो नीचे डेफिनेटली आप नीचे कमेंट करके मुझे बतला सकते हो, हम उसके ऊपर रिव्यू कर सकते हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। कुछ भी समझ आया, पसंद आया, डेफिनेटली लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलता हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.